हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको ये जानकर टेंशन हो रही है कि आपके बच्चेदानी के अंदर गांठ है यानी कि फाइब्रॉइड है, और अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये फाइब्रॉइड होते क्या हैं, ये क्यों बन जाते हैं और इनका आखिर पता कैसे चलेगा, तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको फाइब्रॉइड के बारे में सारी जानकारी देने जा रही हूँ कि आखिर फाइब्रॉइड क्या होते हैं, ये क्यों बन जाते हैं और आखिर आपको इनका पता कैसे चलेगा कि आपको फाइब्रॉइड हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि फाइब्रॉइड क्या होते हैं। फाइब्रॉइड को बच्चेदानी की कॉमनली गांठ के बारे में जानते हैं। ये सॉलिड गांठ होती है यानी कि ठोस होती है, इसमें किसी प्रकार का पानी जनरली नहीं होता है। तीसरा, इनमें जनरली कैंसर होने की संभावनाएं ना के बराबर होती है, यानी कि एक लाख से दो लाख की महिलाओं के अंदर किसी एक महिला के अंदर कैंसर होने की संभावना होती है। तीसरा, ये बहुत धीरे ग्रो करते हैं, यानी कि एक साल के अंदर एक से डेढ़ सेंटीमीटर की रेट से ये ग्रो करते हैं। जानने की बात यह है कि आखिर ये क्यों बन जाते हैं, फाइब्रॉइड किस महिला को होंगे किसको नहीं होंगे, ये हम लोग डिसाइड नहीं कर सकते। ये जनरली हमारे जीन्स पे और गुणसूत्रों पर डिपेंड करता है, यानी कि ये काफ़ी हद तक जेनेटिक होते हैं। ये स्मूथ मसल सेल के अंदर, यानी कि जो बच्चेदानी की दीवार होती है, यूट्रस की वॉल के अंदर जो स्मूथ मसल सेल होती हैं उनका ट्यूमर होता है, इसको बेनाइन ट्यूमर कहते हैं, मैलिग्नेंसी नहीं होती है और ये जेनेटिक कारणों के कारण ही बनते हैं, यानी कि स्पेसिफिक क्रोमोसोम या जीन की प्रेजेंस के कारण ये गांठें बनती हैं। दूसरा, एक अगर यदि आपकी जैसे मौसी, मम्मी या सिस्टर को फाइब्रॉइड है तो आपको फाइब्रॉइड होने की संभावनाएं काफ़ी हद तक बढ़ जाती हैं। तीसरा, यदि आपके खाने के अंदर रेड मीट की मात्रा ज़्यादा है तो भी फाइब्रॉइड बनने की संभावनाएं बढ़ती है। चौथा, यदि आप अल्कोहल का सेवन करती हैं तो भी फाइब्रॉइड बनने की संभावनाएं बढ़ती है। इसके अलावा जो ब्लैक रेस होती है यानी काला रंग भी इसके लिए जिम्मेदार माना जाता है, यानी कि ब्लैक महिलाओं के अंदर फाइब्रॉइड होने की संभावनाएं वाइट महिलाओं से तीन गुना ज़्यादा है। That is again ethnicity and genetics पे डिपेंड करता है, क्योंकि उनके जो जीन्स हैं वो उसी प्रकार के हैं कि उनमें फाइब्रॉइड होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। इसके अलावा यदि आपके खाने में ग्रीन वेजिटेबल्स की मात्रा कम है तो भी फाइब्रॉइड होने की संभावना बढ़ती है। यानी कि आप इस चीज़ से कुछ चीज़ें आप सुधार सकते हैं और आपका वज़न ज़्यादा है तो भी फाइब्रॉइड होने की संभावनाएं बढ़ती है, क्योंकि जो फैट टिश्यू डिपॉजिट होता है उसके अंदर ईस्ट्रोजन हार्मोन का प्रोडक्शन होता है, जिसकी वजह से फाइब्रॉइड बनने की संभावनाएं बढ़ती है। यदि आपने कभी प्रेगनेंसी नहीं की है यानी कि कंसीव नहीं किया है तो नलीपेरस स्टेटस में भी फाइब्रॉइड बनने की संभावनाएं बढ़ती है। तो ये कुछ कॉमन कारण हैं या एसोसिएशंस हैं जिसके साथ फाइब्रॉइड बनने की संभावनाएं बढ़ती है। जो मोस्ट कॉमन सिम्टम्स हैं जिनसे कि आपको पता चलेगा कि फाइब्रॉइड आपको है या नहीं है, तो सबसे पहले जो फीचर होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल की इरेगुलरिटी। इरेगुलरिटी के अंदर सारी चीज़ें कवर होती है, यानी कि महीने का अधिक आना, बार बार आना, स्पॉटिंग होना, या फिर महीना कम आना भी कभी कभी फाइब्रॉइड का सिम्टम हो सकता है। मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा पेन होना भी फाइब्रॉइड का सिम्टम हो सकता है। इंटरकोर्स के टाइम पे ब्लीडिंग होना यानी कि इंटरमेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग या पोस्ट कॉइटल ब्लीडिंग होना भी फाइब्रॉइड का सिम्टम हो सकता है। बट डेफिनेटली ऐसा नहीं है कि यदि इनमें से कोई सिम्टम है आपको तो फाइब्रॉइड होगा ही। इसके साथ ही साथ यदि फाइब्रॉइड का साइज़ बढ़ रहा है लगातार तो आपको पेटों के अंदर भारीपन हो सकता है, पेट के अंदर कोई गांठ फील हो सकती है और इसके साथ ही साथ आपको यूरिन जाने में समस्या हो सकती है, यानी कि या तो आपको बार बार यूरिन आएगा या हो सकता है आपका यूरिन रुक जाए। ये फाइब्रॉइड की पोजीशन पर डिपेंड करता है, यानी कि यदि फाइब्रॉइड बच्चेदानी में ऊपर की तरफ और फाइब्रॉइड ब्लैडर को इरिटेट करता है तो फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है, लेकिन यदि फाइब्रॉइड सर्विक्स के अंदर यानी बच्चेदानी के मुंह की तरफ है तो कई बार इसके दबाव के कारण यूरिन पास होने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है और कई बार यूरिन पास होना रुक जाता है, तो ऐसी स्थिति में एक इमरजेंसी हो जाती है। कई बार जो फाइब्रॉइड होता है वो पेडेंकुलेटेड होता है, यानी कि एक पतले लंबे स्टॉक से बच्चेदानी से जुड़ा होता है और कई बार वो घूम जाता है तो उसके कारण पेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा सिवियर पेन हो सकता है, क्योंकि उस टाइम पे फाइब्रॉइड की ब्लड सप्लाई रुक जाती है और इसके कारण काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। कई बार फाइब्रॉइड होता है जो आ, किसी ऐसी लोकेशन पर है यानी कि पीछे की तरफ है, जिससे कि पॉटी पास करने में भी दिक्कत आती है या पॉटी करते टाइम काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। तो काफ़ी सारे सिम्टम्स तो फाइब्रॉइड की पोजीशन के ऊपर डिपेंड करते हैं कि एंटीरियर फाइब्रॉइड है तो ब्लैडर की तरफ है तो यूरिन से संबंधित सिम्टम्स आएंगे, यदि पोस्टीरियर है तो रेक्टम से या पॉटी से संबंधित सिम्टम्स आएंगे, और यदि पेट की तरफ है तो डेफिनेटली पेट में ब्लॉटिंग या खाना अपच होना या पेट का फूला हुआ रहना या आपको भारीपन लगना, इस तरीके के सिम्टम्स आ सकते हैं। और यदि फाइब्रॉइड बच्चेदानी के अंदर की तरफ है तो मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ ज़्यादा होती हैं। और यदि फाइब्रॉइड पॉलिप है यानी बच्चेदानी के अंदर और बाहर निकल कर आ रहा है तो काफ़ी ज़्यादा डिस्चार्ज हो सकता है, बीच बीच में स्पॉटिंग हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है और इंटरकोर्स के टाइम पर भी ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये काफ़ी सारे लक्षण हैं जो कि पोजिशनल होते हैं और फाइब्रॉइड के प्रेजेंस को शो करते हैं। लेकिन कई बार फाइब्रॉइड एसिम्टोमेटिक भी होते हैं, यानी कि लगातार बढ़ते जाते हैं बढ़ते जाते हैं और हमें इसका पता भी नहीं चलता है। इसीलिए कहा जाता है कि यदि आप रेगुलर अपनी जांच कराते रहते हैं, यानी साल में एक बार भी अपनी सोनोग्राफी कराते हैं, आपका बीमारी के बारे में समय रहते आपको पता चल जाता है और आप उसका समय रहते इलाज करवा सकती हैं। इसके साथ ही साथ यदि आपको फाइब्रॉइड बच्चेदानी के अंदर की तरफ है तो ये कई बार बच्चे के अबॉर्शन से भी रिलेटेड होते हैं और किसी किसी को प्रेगनेंसी होने में भी तकलीफ आती है, यानी कि फर्टिलिटी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस और सिम्टम्स भी हो सकते हैं। अंदरूनी तरफ की गांठें कई बार बच्चा लगने में समस्या देती है और यदि बच्चा लग भी जाता है तो बच्चे का फ्रिक्वेंटली अबॉर्शन हो जाता है या फिर बच्चे को बढ़ने में जगह नहीं मिल पाती है या फिर बच्चे को ग्रोथ के लिए प्रॉपर न्यूट्रिएंट नहीं मिल पाते हैं, इसकी वजह से बच्चा कमज़ोर पैदा होता है और कई बार प्रीटर्म डिलीवरी भी हो जाती है। इसलिए फाइब्रॉइड सिम्टोमेटिक हो चाहे एसिम्टोमेटिक, उनका समय रहते इलाज करवाना ज़रूरी होता है क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और इनका साइज़ अब काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाता है, यानी कि हमने पाँच, साढ़े पाँच किलो, छः किलो तक के फाइब्रॉइड निकाले हुए हैं।
और वर्ल्ड रिकॉर्ड तो साढ़े नौ या आई थिंक ये साढ़े ग्यारह किलो तक का है। तो इतने बड़े बड़े फाइब्रॉइड आप अपने अंदर बड़े ही कर लेते हैं और आप सोचिए कि उनको निकालने में कितनी मशक्क़त भी होगी और आपको कितना, आपकी जान को कितना खतरा भी होगा, क्योंकि इतनी बड़ी गांठों को निकालना कोई जोक नहीं है और इन सब चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा ब्लड का लॉस होता है और आपकी सेहत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। इसलिए समय रहते अपनी जांच करवाकर अपना इलाज ज़रूर करवा लीजिए। आगे के एपिसोड्स में हम फाइब्रॉइड के इलाज के बारे में बात करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you so much.